दिल्ली नगर निगम सदन में लगातार हो रहे हंगामे के बीच दिल्ली की जनता पिसती हुई नजर आ रही है। वहीं कल रात भी सदन में aamaadmiparty और भाजपा के पार्षदों के बीच जमकर लात घूसेबाजी होती रही और स्टैंडिंग कमेटी का गठन नहीं हो पाया। इस मुद्दे पर बीजेपी का पक्ष रखने के लिए हमारे संवाददाता शुभ ने खास बातचीत करी दिल्ली बीजेपी प्रवक्ता हर्ष मल्होत्रा से। देखिए ये खास रिपोर्ट।
इस वक्त मेरे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हर्ष मल्होत्रा जी मौजूद हैं। सर, जिस तरह से बीती रात सदन में हंगामा हुआ उसको आप किस तरह से देखते हैं?
गुंडे गुंडागर्दी कर रहे हैं सदन के अंदर, उनके अनुसार परिणाम नहीं आता, उनको हार बर्दाश्त नहीं होती है केजरीवाल को। केजरीवाल अपनी मेयर को डायरेक्ट करता है कि ये रिजल्ट जिसमें aamaadmiparty हार रही है वो अनाउंस नहीं करना, और वही केजरीवाल अपने अंदर बैठे हुए विधायक विधायिकाओं को कहता है कि अंदर दंगा करवाओ। तो ये उनका अलोकतांत्रिक तरीका है। एक फेयर इलेक्शन का फेयर रिजल्ट आया, उसको अनाउंस करना चाहिए उन्हें।
अगर सर देखा जाए तो आपने जिस तरह आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वीडियो जारी करा है, ऐसे ही aamaadmiparty भी वीडियो जारी कर रही है, लगातार सबूत दे रही है।
आपने देखा कि उन्होंने दंगा प्रारंभ किया, उनके विधायकों ने अपने पार्षदों को धमका करके कहा कि झगड़ा करो। आत्मरक्षा करना कोई गुनाह नहीं है। वहाँ बहनों के साथ उन्होंने बदतमीजी करने की कोशिश की, बहुत से पार्षदों को बहुत गंभीर चोट आई है। वो लगातार गुंडई कर रहे हैं और ऐसा लगता है कि वो सिर्फ गुंडागर्दी करने ही, अराजकता फैलाने ही राजनीति में आए हैं।
अगर सर बात करें तो 27 तारीख की बैठक में अगर दोबारा ऐसा हंगामा होता है तो फिर क्या करेंगे?
उनसे पूछना पड़ेगा, हंगामा वो कर रहे हैं, हम लोग हंगामा नहीं कर रहे। रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ, हम 4 घंटे तक पीसफुली कहते रहे कि रिजल्ट डिक्लेयर करो, वो खुद आकर के उन्होंने हंगामा किया है।
aamaadmiparty लेकिन सर लगातार भारतीय जनता पार्टी पे आरोप लगा रही है।
झूठे आरोप लगाना उनकी आदत है, उनके पास कोई तथ्य नहीं होते, कोई साक्ष्य नहीं होते, बिना तथ्यों और साक्ष्यों के आरोप लगाते हैं, निराधार है।
शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हर्ष मल्होत्रा जी। The News15 के लिए दिल्ली से शुभ सेठ।